आज के बिला तकल्लफ तैजिया में बातचीत होगी दुनिया में बढ़ते हुए क्रोना पैंडेमिक के हवाले से और इसके साथ साथ पाक्स्तान के वजीर आजम ने हाईवे रेप केस के सिलसला में कहा है कि रेप करने वालों की जिनसी कैस्ट्रेशन होनी चाहिए उनके जिनसी आजाद निकाल देने चाहिए खतम कर देने चाहिए कैमिकल कैस्ट्रेशन होनी चाहिए और कड़ी सी कड़ी सजा दी जाए इसके साथ साथ भारत में शुरू हो चुका है पारिमेंट का सेशन और इस सेशन में बहुत सारी बाते होंगी प्राइमिलेस सेंदर मुदी जोर दे रही हैं चाइना के साथ जो इशूज हैं और करोना पैंडेमिक के स्लस्षा में जो वहां पर इस वक्डैलेंज़ दरपेश हैं अमरीका में ऐलेक् एक्षिन बहुत इंपॉर्टेंट हैं एक तो कुरोना का जमाना चल रहा है और दूसरा अमरीका में आइडियालोजी की कश्मकश अपनी इंतहाओं को छू रही है बातचीत हम करेंगे यॉर्पियन यूनियन ने आज चाइना को एक तरह से सक्त मैसेज दिया जो एक विडियो कांफरेंस चाइनीज लीडर्स और यॉर्पियन यूनियन लीडर्स के बीच में हुए सबसे पहले हम टच करेंगे प्राइमिनिस्टर इमरान खान का वो स्टेटमेंट जो उन्होंने मुईद पीरजादा को एक इंट्रिव्यू देते हुए कहा उन्होंने कहा कि क केमिकल कैस्टरेशन होनी चाहिए उन रेप ओफेंडर्स की जो रेप में मलविस हों और उनको कड़ी से कड़ी सदा दी जाए सबसे पहले हम मुईद पीरजादा की कर्टिसी के साथ उनके इंट्रिव्यू से एक मुक्तसर सा क्लिप सुनते हैं उसके जो मैं उसके बाद आगे से कुछ कर यू ना सके जो रेपीट ओफेंडर है जो देखे ना जिस तरह मर्डर होता है फर्स डिग्री सेकेंड डिग्री थर्ड डिग्री उसी तरह इसको भी ग्रेट करें और जो फर्स डिग्री हो उसको कि तो कैस्टरेशन करें यानि उनको कभी भी यानि उनको आप आपरेशन करके उनको नकारा करके रख दें उससे इस तरह के लोगों को इनको आपरेशन करना जाए पाकिसान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने रेप ओफेंडर्स के हवाले से एक बहुत ही स्ट्रॉंग स्टेट्मेंट दी और उन्हों ने कहा कि जिस तरह फस्ट उफेंडर्स, रेप उफेंडर्स हैं उनकी केमिकल कैस्ट्रेशन हो और सक्से सक्ट और कड़ी से कड़ी स्था दी जाए पाकिसान में जब से ये अफसोसनाक वाकिया हुआ पाकिसान के एक मोटर वे में जब एक खातून का रेप किया गया तो उसके बाद से सोशल मीडिया और पाकिसान के मीडिया में ये गम उगुसे के साथ बाती चल रही है कि इस तरह के रेप करने वाले लोगों को उल्टा लटका दिया जाए, फांसी दे दी जाए और बेतहाशा ना सिर्फ गम उगुसे पाकिसान में पाया जाता है बलके पाकिसान से बाहर बसने वाले डायस्पोरा में भी पाया जाता है प्रामिनिस्टर इमरान खान ने पहली बार इस मसला पर खुल कर बात की और बात की तो सक्त लफजों में की अगर्चे एक रोज पहले उनके एक मिनिस्टर चोड़ी फवाद हुसैन ने एक स्टेटमेंट में कहा था कि इस तरह की सक्सदा नहीं दी जा सकती उन्हों ने अपने ट्वीट में कहा कि जिन्दा जला दें सरेयाम फांसी दे दें जिसमानी अजा काट दें अवाम की जानब से ऐसा रदे अमल आना तो समझाता है लेकिन हमारे वुजरा और पड़े लिखे तबकात की जानब से बगेर किसी हिचकर चाहट के ऐसी बातें करना हमारे मौशरे की मुटशदद सोच का अकास है जो तशददद को हर मसले का हल समझती है यह है ट्वीट पाकिससान के एक वजिर फवाद हुसैं की जो उनोंने एक रोस पहले इर अमरान फान के इस इंटिवियो से पहले और उस में उनोंने कहा कि इस तरह की सख बात करना जसquez तरह की बाद प्रामिनिस्ट इमरान खान ने की है उन्होंने कहा था अपनी ट्वीट में फवाद हुसेन ने कि ये पुर्तशद्द रवए की अकासी करती है इस तरह की बात के अजा काड़ दिये जाएं कास्ट्रेशन कर दी जाएं या उनको जला दिया जाएं इस तरह की बाते हैं तो बरहाल ये एक तरह से कांट्रेडिक्शन है गॉर्मिंट के डो सबसे बड़े अफसरों की एक तो खैर प्राइम मिनिस्टर है जो अफकोर सबसे बड़े चीफ एग्जेक्टिव हैं गॉर्मिंट के किसी भी मुल्क में और उसके सास्थ तरह सीनियर मिनिस्टर का ये एक र अनसार बर्नी ट्रस्ट के हेड अनसार बर्नी ने कहा कि ऐसी बात करना गलत है वो इसकी मजम्मत करते हैं इस तरह की लेजिसलेशन एक जोक होगा उन्होंने बीवी सी अर्दू.डाट कॉम के साथ ये बात करते हुए कहा उन्होंने कहा कि आप यानि प्राइम मिनिस्टर आप एक ऐसे मुल्क में इस तरह की लेजिसलेशन की बात कर रहे हैं जहां अमीरों के लिए अलग लॉज हैं और गरीबों के लिए अलग लॉज हैं उन्होंने ये भी कहा कि मैं ये हर्गस नहीं कहना चाहता कि ऐसे रेप करने वाले करिमिनल को सक्से सक्सदा ना दी जाए अन्ह उन्हें मजीद वजाहत की कि सदा जरूट ने सक्से सक्ते जिससे उसको अपने जुरम का अंदाजा हो और माशरे में भी ये अंदाजा हो कि इसकी सदा मिलेगी लेकिन उन्हें इस खचे का जार भी किया कि इस तरह बहुत सरे लोग अपनी जाती रंजिशों के चकर में इस तरह की लेजिस्टेशन नहीं होनी चाहिए और लेजिस्टेशन को एक जोक ना बनाएं पाकिसान में इस वक्त रेप का ये जो मसला है एक बहुत ही गंभीर बहस का हिस्सा बन चुका है इस वाकिया के साथ साथ एक और वाकिया भी पिछले दुनों वहां पर सामने आया एक पाइस साला बच्ची को रेप करके मार दिया गया तो इस तरह के वाकिया पाकिया पाकिसान में बहुत होते रहते हैं और ये तो वो वाकिया जो रिपोर्ट किये जाते हैं जो अन रिपोर्टेड वाकिया है वो तो अन एकाउंटेंट है तो बरहल ये वाकिया ही एक तक पहुंच चुकी है कि एक तरह से लिवेबल मुल्क नहीं रहा अब प्रामिनिसर इमरान खान ने जो सक्स स्टेट्मेंट दी है उसके बाद क्या सूर्ट आल बनती है अमली तौर पर क्या होता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा उधर भारत में मौनसूच सेशन पार पारलीमंट एक तरह से सस्पेंड हो गी थी फौर दे टाइम बिंग और कुछ महीनों के बाद अब पारलीमंट वापस अपने सेशन में गई है तो जब पारलीमंट अपने सेशन को आज गई तो उस वक्त प्रामिनिस्टर नरिंदरा मोदी ने पारलीमंट के अंदर दाखल नोने से पहले बाहर मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि पारलिमेंट में एक बड़ा मसला तो कोविट का जेरे बहस होगा और दूसरा बड़ा मसला जो चीन के साथ फेस आफ है उस पर बातचीत होगी पारलिमेंट में प्राइमिनसर निंदरा हुए हैं बड़ी हिम्मत के साथ जजबे के साथ बुलंद होंसलों के साथ दुर्गम पहाड़ियों में गटे हुए हैं और कुछ समय के बाद बर्फ वर्षा भी शुरू होगी जिस विश्वास के साथ वो खड़े हैं मात्र भूमी की रख्षा के लिए डटे हुए हैं ये सदन भी सदन के सभी सदस्य एक स्वर से एक भाव से एक भावना से एक संकल्प से वो संदेश देगे सेना के जवानों के पीछे देश खड़ा है साउसद और साउसद सदस्यों के माध्यम से खड़ा है पूरा सदन एक स्वर से देश के वीर जवानों के पीछे खड़ा है यह बहुत ही मजबूत संदेश भी यह सदन देगा सभी मानिय सदस्यों से देगे ऐसा मुईरा पूरा विश्वास है मैं आप से भी आगर करूंगा कि कोरोना के कालखंड में आपको पहले की तरह मुक्ती से सब जगा पे जाने का अवसर नहीं मिलेगा अपनों को खुद जुरूर समालना दोस्तों जब तक दवाई नहीं तब तक कोई डिलाई नहीं प्रामिनिस्टर निंद्रमूदी ने वाज़ियत और पर कहा कि दो बहुत बड़े मसले हैं जिससे कौम दरपेश है एक तो करोना का है और दूसरा बड़ा मसला इस वक्तिय है कि भारत की फौजें चाइना की फौजों के आमने सामने खड़ी है और इसी पारलिमेंट से इसी नेशन से एक हौसले बड़ा मेसेज जाना चाहिए भारत की फौजों को के कौम उनके साथ खड़ी है पारलिमेंट उनके साथ खड़ी है इस मुशकल की गड़ी में बरहाल चाइना इंडिया फेस ओफ एक बहुत बड़ी इसवग Riley है, अगर्चे कुछ Tension कुछ निनों से कम हुए है, जब से भारत के Fireminister और चीन के Fire Minister की Roos में मुलाकात हुई, कुछ Tension कम हुए हैं अभी तक भारत की वारत करी आमने सामने खड़ी है, दुनिया में एक और एहम खबर एरान के हुआले से है एरान में हर रोज कोई न कोई ऐसा हूमेंन राइक्स के ही वायलेशन का वाकिआ होता है के लगता है कि इंसानियत की कोई कदर नहीं है एक इसी तरह के एथलीट को एरान में फांसी के गार्ट पर चढ़ा दिया गया और उस पर काफी पॉर्टेस हो रहे हैं आज टोरांटो में भी एक पॉर्टेस हो रहा है और दुनिया भर में पॉर्टेस हो रहे हैं इस सिल्सला में, योरो नियूस की कर्टसी के साथ, विद अर्टसी आफ योरो नियूस, एक वीडियो रिपोर्ट आपके साथ ने पेश करते हैं। एरान's execution of a wrestler accused of murder has sparked an international outcry after appeals for him to be spared were ignored. 27-year-old Navid Afqari was handed a death sentence over the killing of a security guard during anti-government protests in 2018. Navid was subjected to a shocking catalogue of human rights violations and crimes after his arrest, including torture and enforced disappearance. He was repeatedly tortured, both physically and psychologically, to confess. And he was denied access to a lawyer throughout the whole investigation phase. In a tweet, the U.S. Secretary of State, Mike Pompeo, called Afqari's execution a vicious and cruel act and an assault on human dignity. Iran State media said the wrestler's sentence was carried out by hanging in the southern city of Shiraz. The International Olympic Committee called his execution very sad news and their thoughts were with his family and friends. The international relations was carried out by the U.S. Secretary of State. The U.S. Secretary of State. The U.S. Secretary of State.'s Secretary of State. I know that's the U.S. Secretary of State. A mandate of the U.S. Secretary of State. The U.S. Secretary of State within Iran has pushed as a success and a sternic human crimes ना करें बारहाल इस तरह की सूरते हाल हम देखते रहते हैं चीन और भारत के हवाले से अभी हमने प्राइमिनिस्टर निंडरा मूदी का एक वीडियो आपको दिखाया था जिसमें उन्होंने चीन का नाम लिए बगहर भारत की अफवाच को एक हौसले बरा message ताके कौम की ये message पार्लिमेंट के थूँ जाए के पूरी कौम फाज के साथ खड़ी है और वो वैसे भी भारती सैना के साथ पूरी फाज और पार्लिमेंट खड़ी ही है एक ऐसा ही message यॉर्पियन यूनियन ने आज चीन की leadership को दिया जब एक virtual conference यॉर्पियन यूनियन और चीन के लीडर मैं एक मुक्तसर video report आपके साथ शेयर करता हूँ EU-China relations will be put to test this week as European leaders sit down with their Chinese counterparts, virtually of course. On the agenda, climate change, trade, the economy and COVID-19 which has soured relations significantly. For the EU foreign affairs chief, China is getting more powerful and assertive and its rise is impressive and triggers respect but also many questions and fears. Reinhard Boutsikoffer is the head of the China delegation for the European Parliament. He says Europe has adopted a more robust approach. Europe is pushing back harder because the aggressive behavior on the part of China. I would describe the situation by saying Europe is learning the lesson of how to be less naive and more forceful, standing up for our values and our own interests. Human rights and the rule of law in China will also be raised. Angela Merkel is set to bring up the deteriorating situation in Hong Kong and the South China Sea. I think we will very soon, hopefully even through the German presidency, finalize the work on the global human rights sanctions mechanism which would allow Europe to sanction individuals that are responsible for major human rights violations like the police boss in Hong Kong who is drilling his men to be as violent as they can. A face-to-face human rights dialogue is planned between the EU and China later this year. For Euronews, I'm Mayuv MacMahon in Brussels. With the courtesy of Euronews, we have seen a video report and very good to know that Europe and the European Union has also felt that there was so naivety in terms of understanding China, in terms of dealing China. But now I feel like this is a feeling that this is happening and this is very important, this is a feeling recently America has also happened to be a very bitter experience in the United States. भारत ने बहुत कोशिश की कि चीनी हिंदी भाई भाई की जो एक रीट चली आ रही थी उस रीट में किसी तरह से ऐसी अंडरस्टैंडिंग हो कि कान्फलिक्स भी रहें लेकिन तल्लकात भी बढ़ते चले जाएं और हालात भी अच्छे हों आपस में मगर नहीं हो सका और चा को कुछ थोड़ी सी होशाई लगता यह है कि चाइना को जब तक टाफ रिस्पाउंड ना किया जाए चाइना की कैमेनस पार्टी को बात समझ नहीं आती अब अमरीका भी टाफ तरीके से response कर रहा है तो लगता है कुछ कुछ चाइना को समझा रही है ये बात तो अमेरिका के elections के बाद खुलेगी यॉर्पिन यूनियन ने भी अब सक्त मैसेज देना शुरू कर दिया यॉर्प के छुट छुटे मुलकों को या इवन यॉर्प के बड़े मुलकों को जैसे फ्रांस ब्रतानिया को चाइना जैसे यू लगता था कि घासी नी डालता था मगर जब यॉर्पिन यूनियन मिलकर अब टफ मैसेज दे रही है तो चाइना को इसास हो रहा है अमरीका भी चाइना को अब बहुत टफ मैसेज दे रहा है सदर टरम्प तो टफ मैसेज दे ही रहे थे अब जो बाइडन भी इलेक्शन में अपना पलडा भारी करने के लिए चाइना की कुछ-कुछ बात करने लगे है और अमरीका में जो इलेक्शन की फजा है वो वाके ही काफी गंबीर होती चली जा रही है दोनों पार्टियों का पल्ला एक दूसरे के करीब आता चला जा रहा है और लगता है के वहां पर कान्फलिक्ट बढ़ेगा हमें बहुत सारी ऐसी वीडियो भी देखने को मिल रही है जिसमें ब्लैक मिलेशिया और कोट अनकोट वाइट मिलेशिया वो भी सामने आ रही है और इस तरह की बात भी सामने आ रही है कि क्या अमेरिका में कोई छोटी मोटी सिवल वार तो नहीं होगी इस तरह की अमेरिका में सिचुएशन हमेशा से रही है लेकिन आजकल ये सिच्वेशन अपनी इंतहाओं को छो रही है एक तरफ तो बाइडन कमाला कैम ये थाबत करने की कोशिश कर रही है कि जो इमिग्रेंट्स हैं जो न्यू अमेरिकन्स हैं उनकी मिजोर्टी उनके साथ है और सदर्ट्रम के साथ जो वाइड नैशनलिस्ट हैं वो साथ है और दूसरी तरफ सदर्ट्रम भी इस बात को खुल कर बियान करते हैं कि उनके साथ जो असल अमेरिकन्स हैं अब असल अमेरिकन्स उनकी यही मुराद है कि जो मिजोर्टी ऑफ दे साइलेंट कम्यूनिटीज है वो उनके साथ हारी है जो ज्यादा तर वाइड पर हैं लेकिन ये भी हमें मलूम है कि सदर्ट्रम के पिछले एलेक्शन की तरह इस एलेक्शन में भी ब्लैक्स भी हिस्पैनिक भी एजिन्स भी बहुत बड़ी तदाद में और खास तर पर इंडियन कम्यूनिटी बहुत बड़ी तदाद में सदर्ट्रम को वोट देगी ये सूरते हाल वाज़ है इसी तरह एक रैली में मुक्तलिफ लोगों ने अपनी पुलिटिकल एफिलेशन का इज़ार करते हुए वाज़ तोर पर कहा कि चाहे वो ब्लैक कम्यूनिटी से हैं चाहे वो एशियन फिलिपीनो कम्यूनिटी से हैं वो सदर्ट्रम को ही वोग देंगे एक वीडियो क्लिप देखिए I support the president because he's done more for the black community, all Americans really, than any other president in my lifetime. I'm happy what he's doing for businesses, small businesses, trying to get us reopened. I don't know what it would be like if I was still in the Philippines. I mean, this land, this country, the constitution, I mean, it's everything. I'm so thankful to be here. I am so thankful to be here and I appreciate President Trump for everything that he's doing. I didn't vote for him in the primary, but you know what? He has absolutely proven himself to be the conservative that, you know, that stands for the people and is fighting for us. He's really fighting for us and I truly believe that. So it's safe to say you'll be voting for him in 2020? Oh my gosh, of course. I mean, there's no question. So you have listened to Black Community और फिल्पीनो कमीटी के members भी सदर TRUMP की rally में शरीक हो रहे हैं और खुल के कह रहे हैं कह रहे हैं कि सदर TRUMP का साथ देंगे. Politicsר Saintcheau wells का यही कहना है कि अगरचे थोड़ा सा पल लड़ा जो बाइडन कैम्प का भारी नजर आता है. मगर पिछले एलेक्शन की तरह इस एलेक्शन में भी सदर टरंप के जीतने के इमकानात ग्राउंड रियालिटीज पर बेस करते हुए ज्यादा है सदर टरंप पर सबसे बड़ा जो अटैक पुलिटिकली हो रहा है वो है कि वो करोना पेंडेमिक की सिचुएशन को बेतर तौर से हैंडल नहीं कर सके अभी एक बहुत सेंस्टिफ बहस है करोना पेंडेमिक दुनिया के जो मोस्ट पॉपॉलेटिड कंट्री हैं उन में हैंडल करना बहुत मुश्कल है अमेरिका तीसरा बड़ा दुनिया का मोस्ट पॉपॉलेटिड कंट्री है चाइना से हमें कोई खबरे नहीं आती कि वहां पर पेंडेमिक की क्या सिचुएशन हुई थी बहाराल ये एक जरूर बात नजर आती है कि इतनी बड़ी पॉपॉलेशन के बावजूद रेलेटिवली चाइना ने जहां से ये वाइरस निकला था रेलेटिवली इस पर काबू पाया भारत जहां मुम्किन नहीं है कि इस वाइरस पे काबू पाया जा सके लोगों को काम करना है डेली वेज़ज पर लोग हैं और वहां पर अब जैसे एकानومी खुली है तेजी से infection rate बढ़ रहा है मगर death rate infection rate के मकाबले में बहुट कम है अμεरिका में death rate भी भूट घा rolled और infection rate भी बहुट है जा रहा है अब death rate अमेरिका में भी कम हो गया है डुनिया में infection rate generally corona pandemic कब भूत तेजी से बढ़ रहा है ये बहस चलिड चुकी है कि क्या ये सेकंड फेज है दुनिया में इस पैंडेमिक का ये पहले फेज की ही कोई एक्स्टेंशन है ये अभी तक वाज़ नहीं है किसी वैक्सीन के आने की कोई कंफर्म इतलार नहीं इसलिए पैंडेमिक को काबू में रखना बहुत जरूरी है यहां हमारे कैनेडा में आंटेरियो के परविंस में तीन सो से जाइद इंफेक्शन सामने आई हैं जो गालबन इस पैंडेमिक के जमाने में आंटेरियो परविंस में सबसे ज्यादा है इसी तरह क्योबैक भी बैडली हिट है अगरचे आज ये कहा जा रहा है कि कैनिडा में कोई डेथ रिपोर्ट नहीं हुई इस वक्ट जो सूर्टेहाल है कैनिडा में पर्टिकुलर्ली जो कोविट की इंफेक्शन सामने आ रहे हैं वो ज्यादा तर रेलिटिबली यंग लोगों में सामने आ रहे हैं परहल करोना पैंडेमिक एक बहुत बड़ा चैलेंज है हुमेनिटी के लिए और इस चाहिए ये बहुत ही सीरियस मसला है और इसी सीरियस मसला को हम आने वाले दिनों में देखेंगे के ये अपनी संगीनी को किस तरह और आगे लेकर आता है या फिर दुनिया इस पर काबू पाने में कामयाब हो जाती है आज का बिला तकल्लफ राउंड अप देखने और सुन काम किस चा कामयाब हो जाती है आज को जाता है आज करदे ये आज को है आज कर दो में हू आज कर भाने ।